पौष शुक्ल पक्ष सप्तमी गुरुवार संवत दो हज़ार उनासी उनतीस दिसंबर का पंचांग। तो दिन मान हो गया छब्बीस घंटे छः पल, लगभग दस घंटा के दिन, चौदह घंटा का रात। सप्तमी तिथि रात्रि एक बज के चार मिनट अर्धरात्रि तक रहेगा, उसका अष्टमी तिथि आ जाएगा। गुरुवार पूरा दिन पूरा रात रहेगा। पूर्वा भाद्रपद जो है सो शाम के पाँच सैंतीस तक रहेगा, उसके बाद उत्तरा भाद्रपद आ जाएगा। बेटीपात जोग दिन में पाँच तैतालीस शाम तक रहेगा। मुदगर जोगा रह, रहेगा चौबीसों घंटा। ट्वेंटी नाइन दिना तारीख डेट हो जाएगा और एक विंशति इक्कीस फसली तारीख हो जाएगा और थर्टीन तेरह त्रयोदशी सूर्य के अनुसार हो जाएगा और राष्ट्रीय आठ तारीख एट अस्त होगा। आज मीन राशि के चंद्रमा जो हैं सो रात दिन में ग्यारह चौवन यानी बारह बजे के पहले दिन में आ जाएगा। एक पंचक रहेगा, चंद्रमा मीन राशि का होगा। मीन राशि पर गज केसरी योग बनता है, जो मीन राशि वालों के लिए शुभकार्य होता है और कुछ राशि के लिए भी होता है। तो चंद्रमा जो है सो मीन राशि का चंद्रमा उत्तर दिशा में चला जाएगा, तो उत्तर और पश्चिम की यात्रा शुभकार्य होगा और दिशा शूल भी नहीं है। सूर्योदय छः सैंतालीस ब्रह्म मुहूर्त में होगा, सुबह में होगा। पाँच तेरह शाम में संध्याकालीन सूर्यास्त हो जाएगा। ऐसे जाड़ा के दिन है, कुहा घेर लेता है, बदल आ जाता है, तो पाँच तेरह से पहले काफ़ी पहले भी लगता है कि सूर्यास्त हो गया। आज भद्रा जो है सो रात्रि एक बज के चार मिनट के बाद से आएगा और भद्रा जो है सो मृत्यु लोक है। मृत्यु लोक के च मृत्युदा, मृत्यु लोक के धरती पर वह अर्थ रहने वाले जीव प्राणी के लिए नुकसानदायक होता है, इसलिए इसमें कोई शुभ काम नहीं करना चाहिए, नहीं होगा। और आज रात एक बज के चार मिनट के बाद से शुरू होगा, जो कल बारह बज के तेईस मिनट तक रह जाएगा। मृत्यु लोक के मृत्युदा कल साढ़े बारह बजे के बाद शुभ काम कर सकते हैं, बीच में करना शुभ है, कहीं का यात्रा नहीं कर सकते हैं और किसी भी तरह का काम इसमें नहीं होगा, क्योंकि मृत्यु तुल्य कष्ट या मृत्यु होने की संभावना रहता है, इसलिए इसमें कोई कार्य प्रारंभ भूल कर भी ना करें। पूर्वाखार नक्षत्र रवि रात्रि सात इकतीस के बाद से, यानी कि चंद्रमा जो है सो का लगभग सवा दो दिन तक एक राशि पर विचरण करता है, फिर आगे की ओर बढ़ते चला जाता है। और एक और अट्ठाईस दिन में लगभग एक महीना में बारहों राशि पर सभी नक्षत्र पर भ्रमण कर लेता है, परंतु एक नक्षत्र पर भ्रमण करने में सूर्य को पंद्रह दिन लगभग समय लगता है। दो नक्षत्र पर जब भ्रमण कर लेते हैं तो आपको एक महीना हो जाता है। इनका महीना तीस का होना कोई जरूरी नहीं है, बत्तीस का भी होता है। तो पूर्वाषाढ़ नक्षत्र पर सूर्य आ जाएंगे। गुरु गोविंद सिंह जयंती प्राचीन मतानुसार न, यानी कि प्राचीन मत के अनुसार, यानी कि चंद्र के अनुसार गुरु गोविंद सिंह का जन्म पौष शुक्ल पक्ष सप्तमी को ही हुआ था। और सूर्य के अनुसार या नवीन मतानुसार पाँच जनवरी को हो जाता है। अर्थात कहने का मतलब जिसमें जिस वर्ष गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था उसमें पौष शुक्ल पक्ष सप्तमी था और अंग्रेजी पाँच जनवरी भी हो गया था। गुरु गोविंद सिंह सिख धर्म का अंतिम गुरु हुए, जिनका जन्मस्थल यहीं पर मेरे ही नज़दीक बगल में है। आए मुदय जया जोग शाम के पाँच सैंतीस के बाद से आएगा। यही आज का पंचांग है। जय हिंद, जय भारत। Shankar dayal Mishra, आदित्यपुर। यहाँ तक कार्यक्रम देखने के लिए आपको धन्यवाद।